किस से? Interference से, तो हम भी start करते हैं, किस से? किस topic से start करते हैं? Interference से, actually interference, interference means टकराना, और या बोल सकते हैं super position, तो super position या टकराना, कब होगा? जब minimum कितनी raise हो, 2, minimum भी कितनी हो, 2 हो, तभी जाके वे आपस में टकरा सकती हैं, तो जब हम interference से start करते हैं, तो सबसे पहले जिनका नाम आता है, वो है हाइगेंस, और हाइगेंस का जो wave theory कहता है, इसको थोड़ा सा ध्यान से समझना, क्योंकि ये जो theory है, यही interference को पूरी तरह से define भी करती है, और explain भी बही करती है, तो इसको जैसा जैसा इसमें लिखा हुआ है, मेभी हो सकता है, कुछ आपको जो terminology है, वो थोड़ी सी नई लगे, इसलिए इसके साथ साथ मैं diagram बनाती हूँ, ताकि आपको उस terminology से खुद को आप connect कर सकें, उससे आप familiar हो सकें, ठीक है, तो सबसे पहले, suppose each point on a wave front, है न, each point on a wave front, suppose s is a source, ये एक source है, जहां से क्या आ रही है, लाइट आ रही है, अब इस source को भी कैसा होना चाहिए, क्या condition होनी चाहिए, इसके बारे में हम discuss करेंगे बट बाद में, तो अभी बात करते हैं, suppose s is a source, source कैसा होना चाहिए, इसके बारे में हम discuss, वो भी करना जरूरी है, वो बाद में करते हैं, फिलहाल इसी को लेते हैं, each point on a wave front तो सबसे पहले जब यह source से light निकलती है तो हम उसको कैसे भी हजियूम कर सकते हैं हो सकता है हम सोचें कि यह जो light निकल रही है यह race के form में है लेकिन जो हाइगेंस का थेओरी है वो जब बताता है तो वो क्या बोलता है कि each source यहां से जब light आगे बढ़ती है प्रपोगेट होती है तो light जो है इस तरीके के कुछ स्फेरिकल शेप में कुछ इस तरीके से प्रपोगेट होती है और इन्ही को कहते हैं क्या wave front तो अब फिर से आते हैं वापस each point on a wave front wave front means एक प्रकार का एक pattern है जिस pattern को follow करते हुए light आगे की तरफ प्रपोगेट होती है तो पहली term के लिए रखना wave front क्या है तो each point on a wave front अब each point means अगर ये suppose हम इस wave front को consider करते हैं या इसको करते हैं तो each point मतलब इसका लगभग हर point मैं तो आपको दिखाने के लिए तब भी बहुत दूर-दूर बना रही हूं बट फिर भी इस wave front पर जितने भी point हम draw कर सकें इस wave front पर जितने भी point draw कर सकते हैं हर point किसका काम करता है हर point काम करता है acts as a source of secondary wavelets secondary wavelets मतलब main source एक था ये बिल्कुल ऐसे आप लूब मान के चलिए suppose sun से light आती है तो source हुआ sun light eye wave front के form में है ना और आपके room में suppose दो window है तो वो जो दो window है वो दो window किसका काम कर रही है एक प्रकार से आप मान लेजीए तो वो दो point है तो वो दो point भी किसका काम कर रहे है source का काम कर रहे है और जो दो window से light आ रही है windows से light आ रही है उस windows को आप ये बोल सकते है उनको ये बोल सकते है कि जब वो windows में से होके आ रही है तो उसको आप दो windows को बोल सकते हैं कि these lights या these light rays are coming from secondary wavelengths उनको आप क्या नाम दे सकते हैं secondary wavelengths ठीक है तो ये तो हो गया primary source और इसका जो हर point है जो कि source का काम कर रहा है तो इसका हर point अगर source का काम करेगा तो बनी बात है कि हर point से क्या निकल सकती है बचो इस तरीके से light जो है आगे की तरफ बढ़ सकती है